क्या सच में कभी महाभारत का युद्ध लड़ा गया था और यदि युद्ध लड़ा गया था तो इसका कोई परमार्द होना चाहिए क्योंकि महाभारत के युद्ध में लाकों लोगों ने अपनी जान गमाई थी। जिंदु धर्म में माना आता है कि महाभारत में वर्नित घटनाएं सत्य और परमारित हैं लेकिन फिर भी बहुत से लोग इसे कालपनिक मानते हैं। कुछ इतिहासकार ये मानने को तयार ही नहीं है कि महाभारत के युद्ध कभी लड़ा गया था। लेकिन कुछ इतिहासकारों का यह अटूट विश्वास है कि महाभारत की घटनाएं वाकई में घटित हुई थी। दोस्तो ऐसे बहुत से प्रमार आज भी मौजूद है जिससे यह पता चलता है कि स्रिक किष्ण ने धर्ती पर जन्म लिया था और महाभारत असली है। आज मैं आपको महाभारत काल के नौ ऐसे जिंदा सबूतों के बारे में जनकारी दूँगा जिससे यह सिद्ध हो जाएगा कि महाभारत की घटनाएं बिल्कुल सत्य है। नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त रजनी कांत ओजा। पहला सबूत है कुरुछेत्र की लाल मिट्टी। यह तो हम सभी जानते हैं कि महाभारत का जुद्ध कुरुछेत्र में हुआ था। जो कि हर्याना राज्य में इस्थित है। कहते हैं कि उस समय भयंकर जुद्ध में बहे खुन की वज़ा से वहां की जमीन लाल हो गई थी। पुरा तत्विक विसेसग्यों ने भी यह माना है कि महाभारत की घटना सच थी। उस जगह पर तीरों और भालों को जमीन में गाड़ा पाया गया है। जिनकी जांच में यह पता चला है यह अठाइस सो इसा पुर्व के हैं। जो कि लगभग महाभारत काल के समय के बने हुए हैं। दूसरा सक्ष है अरजुन का चक्रव्यूः। आप महाभारत में अरजुन के चक्रव्यूः। के बारे में जानते होंगे। लेकिन आपको पता है इस चक्रव्यूः। का जीता जागता सबूत आज भी मौजूद है। हिमाचल परदेश के हमीर पूर जीले के 16 सिंग्वी धार के नीचे बसा राजनोड गाउं एक एतिहासिक अस्थल के रूप में मसहूर है। यहाँ पर पांडव, हज्यातवास के दोरान रुके थे। इसी समय अरजुन ने यहाँ पर चक्रव्यूः। का ज्यान प्राप्त करके उसे पत्थर पर बनाया था जो आज भी यहाँ मौजूद है। इस चक्रव्यूः को ध्यान से दिखने पर पता चलता है कि अंदर जाने का रास्ता तो साफ दिखाई देता है लेकिन बाहर आने का रास्ता पता नहीं चलता। इस जगह को पिपलू के लिए के नाम से भी जाना जाता है। महाभारत में आपने ब्रह्मभास्त्र नाम के भयंकर अस्त्र के बारे में सुना होगा। यह अस्त्र ब्रह्मभाद्वारा धर्म और सत्य को बनाय रखने के लिए बनाया गया था। जो कि बिनास्कारी परमाणु हत्यार था। इसको केवल दुसरा ब्रह्मभास्त्र ही रो क्योंकि इस से सारी लंका नश्ट हो जाएगी और कई बेकसुनों की जान चली जाएगी ब्रमभास्त्र बेहत सक्तिसाली होता था जिस कारण महाभारत और रमायरकाल में यह सिर्प गिने चुने जो धाओं के पास ही होता था यह अस्त्र पूरी दुनिया को नश्ट करने की त से इससत्र बाद बैग्ज्यानिकों ने भी माना कि इस तरह का सस्त्र महा भारत में इस्तेमाल किया गया था भगवान श्रीकृष्न को द्वार्ख का राधा कहा जाता है और महाभारत में इस बात की जनकरी मिलती है कि यह नगरी जल में डूब गई थी यानि कि पुरा नगर ही पानी में समा जया था आपको जानकर आश्चरे होगा तो पुरा तत्व विभाग को गुजरात के पास समुद्र के नीचे एक पुराना सहर मिला है और इसके सबूतों से यह पता चलता है यहीं द्वार का नगरी है जिसका बर्णन महाभारत में है पांचवा लक्षाग्रिय की भुमिया भी महत्वपून माने जाती है कौराओं ने पांडों को ज़ाने की साजिस के लिए लक्षाग्रिय के निर्मार करवाया था लेकिन पांडो सुरंग से निकल कर बाहर आ गए थे कहा जाता है कि आज भी यह सुरंग उत्तर परदेश के बरनावा नावकस्थान पर मौजूद है चठा महरति करण का अंग राज जिय कुंती के सबसे बड़े पुत्र दानवीर करण अंग देश के राजा थे जो उन्हें दुर्योधन ने उपहार में भेंट किया था आज अंग देश को उत्तर परदेश के गुंडा जिले के नाम से जान जाता है सात्वा परमाण स्रिमत भागवत गीता है जिन्होंने भागवत गीता परी होगी वह यह भी जानते होंगे कि इसमें जयातर सलोग दो लाइनों में लिखे गए है आप किसी भी सलोग को पढ़ें और समझे तो वह कम सब्दों में बहुत अधिक बात कह देते हैं जैसे गागर में सागर गीता में जो बाते लिखी है वह किसी समाने व्यक्ति द्वारा नहीं बताया सकती है भले ही मानवस अभ्यता का काफी विकास हो गया हो लेकिन आज भी गीता में वह ज्यान है जो अकलपनिय है जिसे समाने व्यक्ति सोच भी नहीं सकता मतलब साफ है कि ऐसा उपदेश कोई देव पुरुस ही दे सकता है। देव पुरुस तो भगवान कृष्ण ही थे और जब सिरी कृष्ण थे तो पांडव भी थे। आठवा घटरूतकच का कंकाल कृुरुषतर के पास भारतिय पुरातत्त्य विभाग को खुदाई के समय बेहद ही विसाल आदमी का कंकाल मिला था। इसको देखकर यह पता चलता है कि यह कंकाल किसी साधान मनुस्य का नहीं है। तभी यह बात उठने लगी है यह कंकाल घट अभी जानते होंगे जब भीम और हीडिमबा का पुत्र घट्रोत्कच महाभारत के जुद्ध में लड़ाई करने आया था तब कर्ण ने अपनी सक्ति से उसको मार दिया था महाभारत के महाकाव्ड में दियागय घट्रोत्कत का बर्णन भी इसी कंकाल के समान है नौवा प्रमाण असवथामा भगवान कृष्णि के साब के कारण असवथामा आज भी जिन्दा है और बनों में भटकते रहते हैं असवथामा महाभारत की उन सबूतों में एक हैं जो इसके सच होने का वास्तविक सुबूत हैं दुराचारे का पुत्र असवथामा अत्यदिक बुद्धिमान और प्रभावसाली थे बचपन से ही असवथामा के माथे पर एक मड़ी था जिसका उसे कोई हरा नहीं पता था इतिहास में कई बार लोगों ने असवथामा को गल और फूल चाहते हैं तो दोस्तों यह थे महभारत काल के नो जिन्दा सबूत यदि आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो तो कि यह पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद